हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Realme की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। एक है Realme Narzo 30 5G जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया Realme ने, दूसरा है Realme 8 जिससे पहले लॉन्च हुआ था। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको पुराना Realme 8 ही लेना चाहिए या फिर लेटेस्ट 5G के साथ Narzo 30। तो दोस्तों वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। Narzo 30 5G के बॉक्स के ऊपर आपको रेट लिखा हुआ मिलता है अट्ठारह हज़ार का, Realme 8 के बॉक्स पे है सत्रह हज़ार का, लेकिन Realme 8 आपको मिल जाएगा पंद्रह हज़ार में, Narzo 30 5G मिल जाएगा सोलह हज़ार में। दोनों में एक हज़ार का फ़र्क है। चलिए देखते हैं Realme 8 के साथ आपको पंद्रह हज़ार में क्या क्या दिया गया है। तो सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ आपको दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में काफ़ी हैवी चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है और बॉक्स के अंदर ही आपको 30 वॉट का फास्ट चार्जर दिया गया है, तो आपको चार्जर काफ़ी ज़्यादा फास्ट मिल जाता है Realme 8 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 8 के साथ पंद्रह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी काफ़ी बढ़िया है, चार्जर भी काफ़ी फास्ट है, कवर भी अच्छा मिल जाता है। चलिए देखते हैं अब दोस्तों, अगर आप एक हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं तो Narzo 30 5G के साथ क्या क्या दिया गया है सोलह हज़ार में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स ही मिल जाता है जिसमें वैसे ही लगवा है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर आपको दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल और एक उसी क्वालिटी में कवर, दोनों के साथ कवर अच्छे दिए गए हैं, एक जैसे दिए गए हैं। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जो मेरे पास है ब्लू टाइप के कलर में, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उसके बाद दी गई है ये टाइप सी केबल। दोस्तों क्वालिटी जो है केबल की वो Realme 8 की ज़्यादा बेटर है, Narzo 30 5G की केबल से क्वालिटी का फ़र्क है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो दिया गया है, लेकिन बॉक्स के अंदर आपको 18 वॉट का फास्ट चार्जर मिलता है। इसके साथ 18 वॉट का है, Realme 8 के साथ 30 वॉट का है। अब देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको क्वालिटी वाइज Realme 8 के साथ ही ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं, क्योंकि उसकी कीमत भी 1000 कम है और चार्जर, डेटा केबल उसके साथ आपको और ज़्यादा बेटर क्वालिटी की मिल जाती है, चार्जर भी ज़्यादा फास्ट है, तो इस चीज़ में तो ज़्यादा बढ़िया है Realme 8। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। लेफ्ट साइड पर सिल्वर टाइप का कलर आप देख सकते हैं Realme 8 का, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। रेनबो कलर्स के इफेक्ट दिए गए हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ ब्लू टाइप का कलर आप देख सकते हैं Narzo 30 5G का काफ़ी अच्छा मिल जाता है। इसमें आपको एरो शेप में डिज़ाइन दिया गया है।
कैमरे के नीचे से एक लाइनिंग मिल जाती है इस तरीके से, जिसमें आपको एरो शेप का डिज़ाइन दिया गया है, जो काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी ज़्यादा कलर्स के इफेक्ट Realme 8 के अंदर हैं। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो Realme 8 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा है इसका सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर बहुत बढ़िया मिल जाती है। दूसरी तरफ Narzo 30 5G के अंदर आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, इसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा इसका भी सोलह मेगापिक्सल का है। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है, लेकिन फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में Realme 8 ही एक हज़ार कम कीमत में कैमरे को लेकर और ज़्यादा बढ़िया है Narzo 30 5G से। ज़्यादा बढ़िया कैमरा आपको Realme 8 के अंदर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों कलर Realme 8 का ही ज़्यादा पसंद आया। बाकी दोस्तों Realme 8 4G mobile है, Narzo 30 5G के साथ आता है सोलह हज़ार में। और दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले की बात करें तो दोनों के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है लगभग साढ़े छः इंच का। डिस्प्ले साइज़ को लेकर दोनों एक जैसे हैं, साइज़ में तो कोई खास फ़र्क नहीं है, लेकिन दोस्तों क्वालिटी के अंदर बहुत बड़ा फ़र्क है। Realme 8 के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, Narzo 30 5G के अंदर आपको IPS display मिलती है। दोनों की डिस्प्ले मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। बात करें उससे पहले यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो दोनों के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। अंदर से चलाने में दोनों एक जैसे ही लगते हैं, फ्रंट से आप देखेंगे तो दोनों बिल्कुल सेम ही लगते हैं। बाकी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले में Realme 8 में तो आपको नॉर्मल 60 हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट दिया गया है, लेकिन Narzo 30 5G के अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। तो जब आप इन दोनों को यूज़ करते हैं तो आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है Narzo 30 5G में। अब दोस्तों दोनों की डिस्प्ले आप करीब से देख सकते हैं, डिज़ाइन दोनों के अंदर एक जैसा दिया गया है, पंच होल कैमरे वाला, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है दोनों में लेफ्ट साइड पर, लेकिन कैमरे का साइज़ Realme 8 का और ज़्यादा छोटा है Narzo 30 5G के कंपैरिजन में। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के अगर आप कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे तो उसके अंदर कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, Realme 8 बहुत ज़्यादा बढ़िया है। इसके डिस्प्ले के कलर्स, ब्राइटनेस आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। और दोस्तों इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Realme 8 में डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर है, तो डिस्प्ले में ज़्यादा बढ़िया है Realme 8 ही Narzo 30 5G के कंपैरिजन में, वो भी एक हज़ार कम कीमत में। दोनों में आपको दोस्तों सिम की ट्रे ऐसे दी गई है कि आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों के अंदर खूबी है। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट दिया गया है दोनों के अंदर। और दोस्तों साइडों से बिल्ड क्वालिटी आपको दोनों की अच्छी मिल जाती है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, वॉल्यूम के बटन आपको नार्जो में लेफ्ट साइड पर ही मिल जाते हैं सिम की ट्रे के नीचे।
इसके अलावा दोस्तों ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो नार्जो के अंदर प्लेन डिज़ाइन है, लेकिन Realme 8 के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में पावर के बटन्स दिए गए हैं दोनों में इस तरफ। बाकी दोस्तों नार्जो के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर ही। Realme 8 में डिस्प्ले के अंदर है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर पावर के बटन में पसंद है या फिर दोस्तों डिस्प्ले के अंदर। मुझे इन डिस्प्ले ज़्यादा पसंद है। Realme 8 में आपको दी गई है पंद्रह हज़ार में चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के internal storage. Narzo thirty five G में आपको दी गई है छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो दो जी बी रैम का फ़र्क है, बाकी स्टोरेज दोनों में बराबर दी गई है। Narzo 30 5G में आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है एक्स्ट्रा, इसकी आप रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। जैसा आप इसकी रैम को दो जी बी, तीन जी बी या फिर पाँच जी बी तक और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। छः जी बी तो इसमें पहले से ही है, आप उसको और ज़्यादा एक्सपेंड भी कर सकते हैं, आपकी स्टोरेज कम हो जाएगी और ये रैम की तरह यूज़ होगी। बाकी दोस्तों परफॉर्मेंस में आपको फ़र्क तो मिल ही जाएगा थोड़ा बहुत। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का 11 वर्जन दिया गया है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोनों में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको एक दिन का आराम से मिल जाता है, लेकिन बैटरी को लेकर Realme 8 ज़्यादा बढ़िया है, कीमत भी कम है, बैटरी और ज़्यादा अच्छी दी गई है, चार्जर डेटा केबल भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं इसके साथ। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Narzo 30 5G में आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर दिया गया है। Realme 8 में मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर मिलता है। अब अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, तो ये दोनों ही स्मार्टफोन्स बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं प्रोसेसर को लेकर। दोनों ही के अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं। फिर भी मुझे कम कीमत में Realme 8 ही ज़्यादा पसंद आया, इसके अंदर भी परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है और रेट भी कम है। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इनके अंदर। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो क्वालिटी वाइज किस मोबाइल के अंदर ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप Realme 8 लीजिएगा, डिस्प्ले इसकी ज़्यादा बढ़िया है। कैमरा आपको ज़्यादा अच्छा चाहिए तो भी आप Realme 8 खरीदिएगा, कैमरा इसका ज़्यादा अच्छा है। और दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो वैसे डिज़ाइन में भी Realme 8 मुझे ज़्यादा पसंद आया। मैं आपसे कहूँगा आप सिल्वर कलर में Realme 8 खरीदिएगा ज़्यादा अच्छे डिज़ाइन के लिए। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो भी आप Realme 8 खरीदिएगा, बैटरी बैकअप ज़्यादा बेटर मिल जाएगा, चार्जर डेटा केबल भी ज़्यादा अच्छे हैं इसके साथ। आखिर में दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं, दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको फाइव जी मोबाइल ही लेना है तो आप Narzo 30 5G खरीदिएगा, इसके अंदर आपको ये खूबी मिल जाती है। तो दोस्तों Narzo 30 5G जो है एक फाइव जी को लेकर ज़्यादा अच्छा है और इसके अंदर आपको प्रोसेसर बढ़िया दिया गया है, लेकिन प्रोसेसर Realme 8 के अंदर भी अच्छा है और बाकी सारी ही खूबियाँ क्वालिटी वाइज Realme 8 में और ज़्यादा बढ़िया ही दी गई हैं। तो दोस्तों क्वालिटी वाइज ज़्यादा अच्छा होने की वजह से मुझे Realme 8 ही ज़्यादा अच्छा लगा और मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है तो Realme 8 खरीदिएगा दोस्तों, क्वालिटी वाइज यही ज़्यादा अच्छा है इन दोनों में। बाकी दोस्तों फिर भी आप अपना ओपिनियन ज़रूर बताइएगा आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको कौन सा अच्छा लगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। घंटी का निशान दबा के ऑल पे क्लिक कर दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दिएगा इस वीडियो को Whatsapp पर। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।